नमस्ते, मैं अम्बरीश नाथ और इस वीडियो में आपको पता चलेगा कैसे आप अपने बिजनेस का डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं और आपका कोई भी बिजनेस हो तो यहाँ पे मूल चीज़ें मैं आपको बताऊंगा डिजिटल मार्केटिंग के बारे में, ताकि आप एक सही प्लेटफॉर्म और जो जो चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा जब आप अपने बिजनेस का डिजिटल मार्केटिंग कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। नमस्ते, स्वागत है आपका StartupYogis में, जहां पे हम आपको मदद करते हैं स्टार्टअप बिजनेस शुरू करने के लिए। जो जो चीज़ें आपको सीखनी पड़ेंगी वो सारी चीज़ें, वो सारा कौशल आप सीख पाएंगे हमारे चैनल पे। हमारे चैनल पे 300 से भी ज़्यादा वीडियोस हैं जो आपको मदद करेगा स्टार्टअप के कौशल को सीखने में। तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है हमें कमेंट सेक्शन में बताएं ताकि हमारी टीम आपको मदद कर पाए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में बताइएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्टार्टअप शुरू कर पाएँ और आत्मनिर्भर भारत हम अचीव कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो शुरू करने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि ये जो टॉपिक है डिजिटल मार्केटिंग, ये डिजिटल मार्केटिंग होता क्या है। आप तो सोच रहे होगे कि डिजिटल मार्केटिंग आपने बहुत सुना होगा, डिजिटल मार्केटिंग की आप डिजिटल मार्केटिंग के लिए आपके पास बहुत सारे हज़ारों हज़ारों कॉल आते होंगे कि हम एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है, आप हम आपके कंपनी का डिजिटल मार्केटिंग करा देंगे। तो डिजिटल मार्केटिंग दो शब्दों से बनता है, एक होता है डिजिटल और एक होता है मार्केटिंग। डिजिटल का मतलब मतलब ये है कि आप इसको ऑनलाइन के माध्यम से कर रहे हैं, जैसे अलग अलग प्लेटफॉर्म्स होते हैं, यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर में पूरे पूरा डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। डिजिटल एक वर्ड होता है, मार्केटिंग दूसरा अंश होता है। मार्केटिंग का मतलब एक जरिया, एक प्रोसेस जिसके माध्यम से आप ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक पहुंच पाएंगे, अपने प्रोडक्ट या बिजनेस या ब्रांड के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप अवेयर कर पाएंगे और एक फुल स्ट्रैटेजी आप जनरेट कर पाएंगे जिसको देख के आपके मार्केटिंग के माध्यम से या आपकी मार्केटिंग की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा आप कस्टमर आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आपके पास आएंगे आपके प्रोडक्ट या सर्विस को परचेज करने के लिए। तो उसके पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि हम जब डिजिटल मार्केटिंग के बारे में बात करते हैं, डिजिटल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स जो डिजिटल आप जो देख रहे हैं और मार्केटिंग आप, आप समझ रहे हैं, तो यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग में क्या क्या होता है, कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स आते हैं। जैसे ये वीडियो आप यूट्यूब पे देख रहे हो या फेसबुक पे देख रहे हो या ट्विटर पे देख रहे हो या व्हाट्सएप पे देख रहे हो, वो डिजिटल मीडियम है जिसके माध्यम से आप अपने कस्टमर तक पहुंच सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, यहाँ पे तो कुछ मैंने डाला हुआ है, ट्विटर है, यूट्यूब है, फेसबुक है, गूगल सर्च होता है जिसको हम एसईओ मार्केटिंग कहते हैं, इंस्टाग्राम है, जस्ट डायल है, Just Dial, India Mart, Amazon, Flipkart, ऐसे बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स है, ऑनलाइन जरिए हैं जिसके माध्यम से आप आप अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं और डिजिटल मार्केटिंग के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर अपनी तरफ ला सकते हैं। तो उसके पहले आपको ये करना पड़ेगा कि आपको अपने बिजनेस के बारे में समझना पड़ेगा। हाँ, आप बोलोगे क्या समझो यार, मेरे को बिजनेस तो आता है, मैं तो बिजनेस इतने दिनों से कर रहा हूँ या मैं शुरू कर रहा हूँ, मैं एक्सपर्ट हूँ। बहुत अच्छी बात है, जब आप डिजिटल मार्केटिंग करेंगे तो उसमें आपको अपने बिजनेस के बारे में समझना पड़ेगा कि आपका ऑडियंस कौन है। आप जब कोई भी चीज़ मार्केटिंग करते हो ना, मार्केटिंग स्ट्रैटेजी तैयार करते हो, तो वहां पे आपको ये समझा समझना पड़ता है कि आपका टारगेट ऑडियंस कौन है। टारगेट ऑडियंस के बाद आप सेल्स फनल तैयार करते हो। पिछला वीडियो आया था जिसमें मैंने बताया था कि सेल्स फनल क्या होता है। अगर आपको नहीं मिलेगा तो यहाँ पे आई बटन होगा, वहां पे हम लिंक दे देंगे, और सेल्स फनल आपके लिए बेहद ज़रूरी है क्योंकि इसके माध्यम से आपको पता चलेगा कि कस्टमर कहाँ से आएगा और कितना कस्टमर आप कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हो जाता है कि आपका जो प्रोडक्ट या सर्विस जो आप सेल कर रहे हैं उसको समझना पड़ेगा कि वो किसको मैं बेचूं, किस तरीके से बेचूं, क्यों लेगा, किस कारण से बोलेगा, कौन सा कस्टमर का प्रॉब्लम मेरा प्रोडक्ट सॉल्व कर रहा है। अगर आप ये समझ ही नहीं पाए तो फिर आप सेल नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे जैसे मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, अगर आपको फूड आइटम बेचना है, जैसे आप मैगी बना रहे हैं, आप बिरयानी बना रहे हैं, उसको अगर आपको बेचना है, आप किसके माध्यम से बेचोगे? ठीक है, जोमेटो स्विगी, पर अगर आप उसको प्रमोट करना है तो किस तरीके से करोगे? आप यूट्यूब के माध्यम से करोगे, आप फेसबुक के माध्यम से करोगे, आप इंस्टाग्राम के माध्यम से करोगे। इसलिए आप देखोगे इतने सारे ऐड जो जोमेटो या स्विगी आपको दिखाता है वो कहाँ पे दिखाता है? यूट्यूब पे दिखाता है, फेसबुक पे दिखाता है और इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म्स है, मेजर प्लेटफॉर्म्स है जहाँ पे स्विगी और जोमेटो सबसे ज़्यादा आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो करता है। अगर आपको स्टॉक के बारे में, मतलब स्टॉक मार्केट के बारे में अगर कुछ सेल करना है तो वो आपको कहाँ मिलता है? ज़्यादातर आपको ट्विटर में मिलता है, क्योंकि वो स्टॉक वाला जो आइटम है या स्टॉक वाले जो टारगेट ऑडियंस है वो ज़्यादातर ट्विटर में रहते हैं या टेलीग्राम में रहते हैं या यूट्यूब में रहते हैं। और उसी के साथ साथ अगर आपको मैट्रिमोनियल सर्विसेज बेचना है, मतलब किसी को शादी करवाने है, शादी करने का बिजनेस आप अगर कर रहे हैं, आप जो जोड़ने का काम कर रहे हैं, मैट्रिमोनियल का काम कर रहे हैं, तो उसका सबसे ज़्यादा कस्टमर आप बेस आपको कहाँ पे मिलेगा? यूट्यूब पे मिलेगा, आपको फेसबुक पे मिलेगा। इसलिए आप देखोगे अगर आप सर्टेन एज ग्रुप के हो, आपको मैट्रिमोनियल के एड्स आते हैं, आपको फेसबुक पे एड्स आते हैं। नेक्स्ट, मेकअप आइटम अगर आपको बेचना है, कहाँ करना है? गेस गेस गेस, क्योंकि इंस्टाग्राम और यूट्यूब है। क्यों क्यों मैं बोल रहा हूँ ये भी मैं आपको बता दूंगा। और अगर आपको दारू भी बेचना है, सिगरेट बेचना है, तो फिर आपको मैच्योर ऑडियंस चाहिए जो आपको यूट्यूब में मिलेगा, फेसबुक पे मिलेगा और ट्विटर पे, पे मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने ये एग्जाम्पल आपको इसलिए दिया है क्योंकि आपका ऑडियंस आपको समझना पड़ेगा। तरीके के हर एक टाइप के ऑडियंस आता है, आपका बच्चे से बूढ़ा तक सबको यूट्यूब यूज़ करता है, बच्चे से बूढ़ा तक फेसबुक भी यूज़ करता है, पर ज़्यादातर वो यूट्यूब यूज़ करते हैं। तो अगर आपको खाने का आइटम बेचना है तो सोचिए कि आप बच्चा जो आपको, आप जिसको बेचना चाहते हो या कोई मिडिल एज बंदा है या कोई भी है, वो खान, खाना खाना चाहता है, आठ नौ बजे मूवी देख रहा है, पर उसको थोड़ी सी भूख लगी हुई है, आपने उसको ऐड दिखाना शुरू कर दिया कि आप ऑर्डर करो, ऑर्डर करो, ऑर्डर करो, वो भूख जो है वो उसको कंपेल करेगी आपसे खाना मंगाने के लिए। तो इसी तरीके से आपका टारगेट ऑडियंस आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि मेरा टारगेट ऑडियंस कहाँ पे है। जैसे मैंने क्या कहा कि आपका टारगेट ऑडियंस आपको समझना पड़ेगा कि वो कहाँ पे घूमता है। तो यहाँ पे आप किस तरीके से, अभी तो आपको पता चल गया होगा कि इतने सारे प्लेटफॉर्म्स है, इतने सारे प्लेटफॉर्म में से कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए सही होगा। तो यहाँ पे आपको अगर सही, सबसे सही प्लेटफॉर्म चाहिए अपने लिए, तो यहाँ पे हर एक प्लेटफॉर्म को आप ट्राई करो। जैसे चार प्लेटफॉर्म मैं आपको कहता हूँ कि कोई भी चार प्लेटफॉर्म आप उठाओ, जैसे कि यहाँ पे अगर आप खाने का सामान बेचते हो तो यहाँ पे आप यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम आप उठा लो। यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, चार सिलेक्ट करो, फिर अपना जो प्रोडक्ट या सर्विस है उसको ऑफर करना आप शुरू कर दो। तो चलिए बात करते हैं कि अभी अगर आपको आपके लिए सबसे इतना सारा जो प्लेटफॉर्म मैंने आपको दिखाया है कि इतने सारे ट्विटर है, यूट्यूब है, फेसबुक है, जस्ट डायल है, इंडिया मार्ट है, इतने सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, इतने सारे प्लेटफॉर्म्स में से आपके लिए सही प्लेटफॉर्म कौन सा होगा और किस तरीके से आप उसको टेस्ट कर पाओगे। जैसे आपने देखा था यहाँ पे इतने सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, तो कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए सही होगा। तो इस जगह पे क्योंकि आप चार प्लेटफॉर्म चूज करो, कोई भी चार प्लेटफॉर्म, यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, और चार प्लेटफॉर्म में थोड़ा सा टेस्टिंग करो। टेस्टिंग क्योंकि बहुत सस्ता होता है, पाँच सौ रुपये आप चार प्लेटफॉर्म में आपने लगाया तो दो हज़ार रुपये हो गया। दो हज़ार रुपये में आपको मोटा मोटी ये तो पता चल जाएगा कि कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए सही होगा, आपके लिए आपको सूट करता है, आपके आपको कस्टमर लेके लाता है आपके लिए और ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्जन आपको दे रहा है। फिर उसके बाद आपने देखा कि चार प्लेटफॉर्म आपने चूज़ किया, उसमें से दो प्लेटफॉर्म पे आपको फोकस करना है। सोचिए यूट्यूब और फेसबुक आपके लिए देखा, आपने देखा कि यही दो प्लेटफॉर्म है जो मेरे लिए सबसे ज़्यादा मेरे को रिटर्न ला के दे रहा है। फिर आपने ए बी टेस्टिंग शुरू किया। ए बी टेस्टिंग मतलब एक कैंपेन आपने चलाया, फिर दूसरा कैंपेन आपने चलाया, दोनों को टेस्ट करके देखा कि कौन सा चलता है, इसमें ज़्यादा मेरे को आ, आपका रिस्पॉन्स मिलता है। फिर जिसमें आपको ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलता है, ज़्यादा कन्वर्जन होता है, उसी को लेके आपने कंटिन्यू किया। तो इसी तरीके से आप सही प्लेटफॉर्म ढूंढ सकते हैं अपने लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि अभी डिजिटल मार्केटिंग करने के लिए क्या आपको कोई एजेंसी हायर करना चाहिए, क्योंकि आपको हर दिन हर वक्त कोई ना कोई कॉल आएगा कि आप डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी से फ़ोन कर रहे हो, ये ले लो वो ले लो, हमारा पैकेज है फलाना फलाना फलाना। तो इस जगह पे मैं आपको ये कहूँगा कि अगर आप बेसिक सीख सकते हैं, यूडेमी में बहुत सारे कोर्सेस हैं, आपका लिंक्डइन लर्निंग, इतने सारे कोर्सेज यूट्यूब से मत सीखिए, उतना अच्छा कंटेंट आपको मिलेगा नहीं। पर अगर आपको सीखना है, आप 200, 300, 400, 500 रुपये खर्चा करके आप डिजिटल मार्केटिंग का बेसिक सीख सकते हो, जिसके माध्यम से आप इन कैंपेन्स को चला सकते हैं। यूट्यूब का कैंपेन, गूगल ऐड का कैंपेन, फेसबुक का कैंपेन आप आसानी से चला सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा पैसा खर्चा करना चाहते हैं, आपके पास पैसा है और टाइम नहीं है, टाइम खोटी करने का टाइम नहीं है, तो फिर डेफिनेटली आप डिजिटल मार्केटिंग के डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी के पास जा सकते हैं, उनको अपना सर्विस, उनसे सर्विस ले सकते हैं। पर वहाँ पे भी डिजिटल मार्केटिंग का जो बंदा होगा या बंदी होगा, वो भी आपको कभी एश्योरेंस नहीं देगा कि हाँ हम डिजिटल मार्केटिंग के माध्यम से आपको इतने सारे कस्टमर्स ला के देंगे। तो इसी तरीके से आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग, आप अपने बिजनेस का डिजिटल मार्केटिंग कैसे कर सकते हैं और कौन सा स्ट्रैटेजी आपके लिए सही होगा और कैसे आप खुद भी अपने बिजनेस के लिए डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं बिना किसी को पैसा खर्चा किए। थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक दो घंटा, दस घंटा, बीस घंटा, साठ घंटा, पर उससे आपको बहुत ज़्यादा पैसा सेव भी होगा और बहुत ज़्यादा पैसा रेवेन्यू जनरेट भी होगा। क्योंकि अगर आपको पता चल जाता है कि आपका, आपके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म सही है या कौन सा जो प्रोसेस है या स्ट्रैटेजी सही है, तो फिर आपको कोई ठग भी नहीं पाएगा। एटलीस्ट बेसिक्स आपको अगर पता चल जाता है तो किसी भी डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी को अगर आप काम देते हैं, वो आपको लूट नहीं पाएंगे, आपको ठग नहीं पाएंगे। तो इसी तरीके से आप इस पर थोड़ा सा ध्यान रखिए।